Airtel payment bank जो कि पेमेंट बैंक में सबसे पॉपुलर है। अगर आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम को यूज करना चाहते हैं और आपके पास किसी भी बैंक में अकाउंट नहीं है तो Airtel Payment Bank में आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं घर बैठे ऑनलाइन। और अकाउंट ओपन होते ही आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम को यूज कर सकते हैं। तो आज की इस video में आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप घर बैठे ऑनलाइन Airtel Payment Bank को ओपन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको एयरटेल thanks app को इंस्टॉल करना है। अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाकर एयरटेल thanks app को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली इस ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको परमिशन मांगेगा, परमिशन में आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर उस मोबाइल नंबर को इंटर करना है जिस मोबाइल नंबर से Airtel Payment Bank open करना चाहते हैं। Airtel Payment Bank open करने के लिए एयरटेल सिम होना ज़रूरी नहीं है। अगर दोस्तों आप वी आई, जियो, बी एस एन एल कोई भी सिम आप यूज करते हैं, यानी कि आप किसी भी ऑपरेटर का सिम यूज करते हैं, तो Airtel Payment Bank में आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपको उस मोबाइल नंबर को इंटर करना है यहाँ पर जिस मोबाइल नंबर से आप Airtel Payment Bank open करना चाहते हैं। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद गेट ओटीपी का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली इस गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जो मोबाइल नंबर दिए उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, ऑटोमेटिक ओटीपी ले लेता है। अगर नहीं लेता तो डालकर लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको लोकेशन का परमिशन मांगा है तो परमिशन आपको दे देना है। जो भी परमिशन आपको मांगेगा वो अलाउ कर देना है। जैसे ही परमिशन देंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब दोस्तों आपको करना क्या, नीचे में देखिए एक मैनेज का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली इस मैनेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही मैनेज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब सबसे पहले आपको वॉलेट को एक्टिवेट करना होगा। तो वॉलेट को एक्टिवेट करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पे देख सकते हैं अप टू चालीस रुपया कैशबैक ऑन फर्स्ट ट्रांजैक्शन। अगर आप वॉलेट को एक्टिवेट करते हैं और फर्स्ट ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको चालीस रुपये का कैशबैक भी मिलता है। तो वॉलेट को एक्टिवेट करने के लिए आपको करना क्या होगा, गेट वॉलेट का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपल से आपको गेट वॉलेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही गेट वॉलेट के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों वॉलेट को एक्टिवेट करने के लिए इस फॉर्म को आपको फिल करना होगा। अब यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट नेम आपको देना है, जो भी आईडी कार्ड आप यहाँ पे देंगे, जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड देंगे, उसमें आपका फर्स्ट नेम क्या है वो फर्स्ट नेम आपको डाल देना है। उसको लास्ट नेम आपको डाल देना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपको डाल देना है। आपका ईमेल आईडी आपको डाल देना है। अगर यहाँ पे ले लेता है ठीक है, नहीं लेता तो आपको ईमेल आईडी डाल देना है। उसके बाद पिन कोड आपको डालना, अपने एरिया का पिन कोड आप डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए सेलेक्ट आईडी प्रूफ, तो आपको एक आईडी प्रूफ देना पड़ेगा, जैसे कि Aadhaar card, PAN card, driving licence, इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आप देंगे। जो भी डॉक्यूमेंट आप देंगे दोस्तों यहाँ पे आईडी प्रूफ देंगे, उसका यहाँ पे डॉक्यूमेंट का नंबर आपको नीचे में डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, कंटिन्यू के ऑप्शन पे सिंपली आपको क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों मैं first name, last name, date of birth और यहाँ पे मैं ईमेल आईडी डालकर अपने एरिया का पिन कोड और दोस्तों यहाँ पे अपने एक आईडी प्रूफ दे दूंगा। जैसा कि मैं आधार कार्ड नंबर दे रहा हूँ, आधार कार्ड का नंबर मैं नीचे में डाल दूंगा। आधार कार्ड मैंने यहाँ सेलेक्ट किया, आधार कार्ड का नंबर मैं नीचे में डाल दूंगा। उसका चेक बॉक्स पे क्लिक करके यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा।
तो सिंपल से आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मैंने दोस्तों यहाँ पे first name, last name, date of birth मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। जो भी मेरा डेट ऑफ बर्थ है आपको इसी तरह से डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको अपने एरिया का पिन कोड डाल देंगे। उसके बाद जो भी आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे आईडी प्रूफ, उस आईडी प्रूफ का नंबर आपको डालकर चेकबॉक्स पे क्लिक करके कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। मैंने दोस्तों यहाँ पे पूरा फॉर्म फिल कर चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं first name, last name, date of birth, email ID, अपने एरिया का पिन कोड डालकर आधार कार्ड का नंबर डालकर मैं कंटिन्यू पे मैं क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे बोल रहा है क्रिएट योर एम पिन, तो आपको एम पिन क्रिएट करना पड़ेगा। एम पिन क्रिएट करने से आपको दोस्तों फायदा इसलिए होता है क्योंकि दोस्तों अगर आप यहाँ पे अपने वर्चुअल डेबिट कार्ड को देखना चाहते हैं तो एम पिन की जरूरत पड़ती है। अगर आप दोस्तों यहाँ पे अपने अकाउंट नंबर, IFSC code देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे एम पिन की जरूरत पड़ती है। तो एम पिन की जरूरत बहुत ज़्यादा पड़ती है। तो दोस्तों आपको फोर डिजिट का अपने मर्जी के हिसाब से एम पिन आपको क्रिएट कर लेना है। जो भी आप एम पिन क्रिएट करेंगे वो आपको कन्फर्म एम पिन में डाल देना है। उसका डन का ऑप्शन दिखाई देगा, डन के ऑप्शन पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पे अपने एम पिन यहाँ पे क्रिएट कर चुका हूँ। अब मैं करता क्या हूँ, नीचे में डन का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस डन के ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे दोस्तों डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपने जो भी मोबाइल नंबर दिया है उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको डालकर नीचे में कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं ओटीपी डालकर यहाँ पे कंटिन्यू कंफर्म के ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही दोस्तों कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे दिख रहा है registration successfully, congratulation registration successfully. अब दोस्तों आपका Airtel Payment Bank का वॉलेट एक्टिवेट हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ चुका है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं नीचे में बता रहा है कि वॉलेट का एक्टिवेट होने के बाद आपको वॉलेट का लिमिट कितना रहेगा, नौ हज़ार। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे नौ हज़ार दिखा रहा है कि आपके वॉलेट का यहाँ पे लिमिट है नौ हज़ार। और दोस्तों यहाँ पे जब भी आप रिचार्ज करेंगे तो आपको कैशबैक मिलते जाता है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे रिचार्ज कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं, टिकट बुक कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं। तो आपका पहला काम हो गया Airtel Payment Bank में आपका एयरटेल वॉलेट एक्टिवेट हो चुका है, मतलब कि वॉलेट एक्टिवेट हो चुका है। अब वॉलेट में आप 9000 मैक्सिमम रख सकते हैं। अब आपको करना क्या है दोस्तों, नीचे में देखिए एक्सप्लोर का एक ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस एक्सप्लोर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एक्सप्लोर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका वॉलेट में जीरो रुपया, आपका वॉलेट एक्टिवेट हो चुका है, पर दोस्तों आपके वॉलेट में अभी जीरो रुपया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे ऐड मनी करके अपने वॉलेट में यहाँ पे पैसे रख सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों आपका Airtel Payment Bank open हो चुका है, पर दोस्तों Airtel Payment Bank का फुल केवाईसी आपका कंप्लीट नहीं होता। केवाईसी करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में एक अपग्रेड अकाउंट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करके अपने Airtel Payment Bank का फुल केवाईसी कर सकते हैं। फुल केवाईसी में दोस्तों आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड होना जरूरी है। अगर दोस्तों आप ऑनलाइन यहाँ पे फुल केवाईसी करना चाहते हैं तो आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड होना जरूरी है, ठीक है। तो आपको करना क्या है दोस्तों, केवाईसी करने के लिए अपग्रेड अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस अपग्रेड अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। अपग्रेड अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा, तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ऊपर में आप देख सकते हैं डिजिटल सेविंग अकाउंट लिख रहा है। अब आप अपने Airtel Payment Bank के फुल केवाईसी करना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, नीचे में गेट स्टार्टेड के एक ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा।
अब आपको Airtel Payment Bank को फुल केवाईसी करने के लिए आपको आधार कार्ड का नंबर डाल देना है और नीचे में आपको पैन कार्ड का नंबर डाल देना है। चेक बॉक्स पे क्लिक करके नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओटीपी जाएगा। चलिए मैं अपने आधार कार्ड का नंबर और पैन कार्ड का नंबर डालकर यहाँ पे दोस्तों चेक बॉक्स का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली इस चेक बॉक्स पे क्लिक करके नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं सभी चीज़ डाल दिया हूँ और यहाँ पे ना मैं नेक्स्ट के ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों नेक्स्ट के ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ, मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यानी कि आधार कार्ड में जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा, रजिस्टर्ड होगा, उस पर ओटीपी जाएगा। तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पे फिल करना होगा। ओटीपी दोस्तों आपको अच्छे से फिल करना है। अगर दोस्तों आप सही से नहीं फिल करेंगे तो आपका ओटीपी सही से नहीं लेगा, तो आपको ओटीपी सही से फिल कर देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। मैंने अपना ओटीपी यहाँ पे डाल दिया। अब दोस्तों मैं नेक्स्ट के ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों नेक्स्ट के ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ, ओटीपी डालने के बाद जैसे ही दोस्तों ओपन होगा आपका पूरा डिटेल ले लिया जाएगा आपके आधार कार्ड से। उसके बाद वीडियो केवाईसी का ऑप्शन आ जाएगा, वीडियो केवाईसी आप कर लेंगे। आपको एक पेन रख लेना और सादा पेज रख लेना और आधार कार्ड और पैन कार्ड आपके पास रहना चाहिए, उस पर वीडियो केवाईसी आप कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों बोल रहा है कि मेरे आधार कार्ड पैन कार्ड से पहले से ही Airtel Payment Bank में अकाउंट ओपन हो चुका है। अब आपको करना क्या है, वर्चुअल डेबिट कार्ड आपको लेना है तो आपको करना क्या है, वॉलेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं व्यू डिटेल का एक ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली इस वर्चुअल डेबिट कार्ड के नीचे में देख सकते हैं व्यू डिटेल का एक ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली इस व्यू डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे दोस्तों वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाता है। अब दोस्तों आपको करना क्या, जो भी आप एमपिन बनाए थे अकाउंट ओपन करने के बाद वो एमपिन आपको डाल देना। फोर एट का जो एमपिन बनाए थे वो एमपिन डाल देंगे। जैसे दोस्तों एमपिन डालेंगे आपका वर्चुअल डेबिट कार्ड शो हो जाएगा। चलिए मैं अपने यहाँ पे एमपिन डाल देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे एमपिन डाल दिया। एमपिन डालने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं वर्चुअल डेबिट कार्ड यहाँ पे कुछ इस तरह के इंटरफेस शो करेगा। अब आपका नाम नीचे में शो, ऊपर में शो करेगा और नीचे में आपका दोस्तों देख सकते हैं Airtel Payment Bank का जो वर्चुअल डेबिट कार्ड का नंबर है वो दिखाई दे रहा है और दोस्तों एक्सपायरी डेट और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सीवीवी नंबर भी दिखाई दे रहा है। इस वर्चुअल डेबिट कार्ड से दोस्तों ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं Airtel Payment Bank में आप अपने बैंक अकाउंट को कैसे लिंक कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको बैक चले आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, ऊपर में देखिए एक एरो का ऑप्शन दिखा देगा, एरो पे आपको सिंपली क्लिक करेंगे, उसके प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बैंक प्रोफाइल का एक ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस बैंक प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों बैंक प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब आपको दोस्तों क्या करना है, नीचे में देखिए पे का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिंक बैंक अकाउंट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। लिंक बैंक अकाउंट का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे परमिशन मांगेगा, परमिशन दे देना है। उस पर सिम सेलेक्ट करना है, जो भी आप बैंक अकाउंट लिंक करेंगे वो बैंक अकाउंट में कौन सा सिम रजिस्टर्ड है वो सिम आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे प्रोसेसिंग चल रहा है, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों जो भी आप बैंक अकाउंट लिंक करना चाहते हैं उस बैंक अकाउंट को यहाँ पे आपको सर्च करना है या फिर सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं अपने बैंक अकाउंट को यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तो आपको यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा। अगर दोस्तों यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का तो यहाँ पे दे रहा है तो आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे मेरा बैंक ऑफ इंडिया का है।
बैंक अकाउंट है तो यहाँ पे दोस्तों मैं सर्च कर लेता हूँ बैंक ऑफ इंडिया। आपका जो भी बैंक अकाउंट होगा वो अकाउंट यहाँ पे आप बैंक अकाउंट यहाँ पे सर्च करेंगे। चलिए मैं यहाँ पे बैंक ऑफ इंडिया को लिंक करना चाहता हूँ। बैंक ऑफ इंडिया मैंने लिख दिया। अब बैंक ऑफ इंडिया का यहाँ पे एक बैंक अकाउंट आ चुका है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं बैंक लिंकेड सक्सेसफुली, मेरा बैंक अकाउंट लिंक हो चुका है Airtel Payment Bank में। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा बैंक अकाउंट लिंक हो चुका है। और दोस्तों Airtel Payment Bank का यूपीआई आईडी आपका क्या होगा यहाँ पे ऊपर में दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप Airtel Payment Bank में अकाउंट ओपन कर सकते हैं, वॉलेट को मैं एक्टिवेट कर सकता हूं। उसके बाद दोस्तों मैं video KYC बता दिया हूं कैसे आपको फुल केवाईसी करना है। उसके बाद दोस्तों आप अपने बैंक अकाउंट को कैसे लिंक करेंगे, यूपीआई आईडी आपको कैसे मिलेगा, वर्चुअल डेबिट कार्ड आपको कैसे मिलेगा, सभी चीज़ दोस्तों मैं आपको इस video में बता दिया हूँ। I hope दोस्तों video पसंद है, video पसंद है video को लाइक एंड शेयर जरूर करें।